दोस्तों गर्मी का सितम इतना कहर ढा रहा है कि तैंतालीस के ऊपर टेम्परेचर जा चुका है और अभी मई आधी भी नहीं गई है। दोस्तों आने वाले समय में कितनी गर्मी पड़ेगी ये तो हम नहीं बता सकते, लेकिन गर्मी से छुटकारा पाने के लिए हमको क्या करना है तो दोस्तों एक अच्छा कूलर लेना है। अच्छे कूलर में आपको थोड़ा बड़ा साइज का कूलर लेना है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल Appliance Master, मैं देवेंद्र द्विवेदी आपको हर दिन एक नया वीडियो दिखाता हूं, कुछ ना कुछ चीज़ों के बारे में बताता हूं। इस समय हमारा कंटिन्यू कूलर के बारे में रिव्यू चल रहा है। तो दोस्तों आज हमारे पास में ये Voltas का जेड मैक्स सत्तर लीटर का कूलर है। आज इसके बारे में हम रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि ये कूलर आपको क्यों लेना चाहिए। ये दोस्तों बहुत सारे कंपनियों का हमने रिव्यू किया, बहुत सारे कंपनियों के कूलर के बारे में हमने बताया, लेकिन ये कूलर जो है ये थोड़ा हटके है। क्या हटके है ये चीजें हम आपको बताएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो आप ये देख रहे हैं, ये आपको सामने ब्लोअर जो दिख रहा है, इसके कारण इस कूलर की जो एयर डिलीवरी है आपको ज्यादा दूर तक जाती है। ये एक सबसे खास चीज है। दूसरी चीज है इसका जो फर्स्ट लुक है, इसकी जो बॉडी है ये पूरा ए बी एस बॉडी है। कितना मजबूत क्वालिटी आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। दोस्तों इसमें जो प्लास्टिक यूज किया गया है वो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का ए बी एस प्लास्टिक है। यहाँ पे सामने आप देखेंगे तो आपको वाटर इंडिकेटर दिया हुआ है। सत्तर लीटर इसके अंदर पानी बैठता है। और ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे इस तरह से बनाने से बेनिफिट क्या होता है कि हवा जो है वेग पकड़ता है और ज्यादा दूर तक एयर डिलीवरी होता है। सामने के फ्लैप जो है ये दो भाग में बटे हुए हैं, इनको आपको जैसा चाहिए वैसा आप सेट कर सकते हैं। और अंदर जो खड़ी पट्टियां हैं वो स्विंग करती है आपका इधर उधर। उसके अलावा बाकी कूलर में दो ही नॉब रहते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपको तीन नॉब दिए हुए हैं। ये जो नॉब रहेगा आपका पहला वाला स्विंग के लिए है, ये फैन के स्पीड के लिए है और ये कूलिंग के लिए है। तो इससे आपको कभी भी ये नहीं होगा कि कूलिंग चालू नहीं हुआ है या स्विंग चालू नहीं हुआ। जो चीज आपको चालू करना है वही चीज आप चालू करेंगे। यहाँ पे बात करें इसके पैड की दोस्तों, तो तीनों तरफ आपको अच्छे क्वालिटी का थिक हनीकम पैड दिया हुआ है और उसके बाहर से इसको काफी मजबूत क्वालिटी का ग्रिल दिया हुआ है, जिससे कि हनीकम पैड जो है काफी टिकाऊ हो जाता है। इनलेट यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ से आपको पानी डालना है। यहाँ पे देखेंगे तो इसके डिटेल जानकारी दी हुई है दोस्तों, ये इसका क्या है बाकी कंपनी के। यहाँ पे ओवर ओवरफ्लो दिया, अगर ज्यादा पानी डाल दिया तो यहाँ से निकलने लगेगा। और नीचे यहाँ पे एक रबड़ दिया रहता है जिससे आप पानी निकाल सकते हैं। दोस्तों ये देखिए यहाँ पे दिया हुआ है।
इसका जो ये बड़ा पैड होने का बेनिफिट क्या होता है दोस्तों कि इस एरिया में जब पानी गिरता है और बड़ा पैड रहता है तो ज़्यादा वेंटिलेशन मिलता है, उसके कारण आपका कूलिंग इफेक्ट बढ़ जाता है। दोस्तों ये एक सौ पचासी वॉट का है, इसमें स्विंग, पंप, मोटर तीनों मिला के जो पावर कंजप्शन है वो एक सौ पचासी वॉट का है। दोस्तों इसके जो मोटर्स है वो हंड्रेड परसेंट कॉपर के मोटर है और वो भी आपका थर्मल ओवर प्रोटेक्ट के साथ में, अगर गर्म हो गया, लाइट कम ज़्यादा हो गई तो खराब नहीं होगा, ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों वोल्टास का है। वोल्टास आपको मालूम है एक जानी मानी कंपनी है और टाटा ब्रांड की कंपनी है, तो जो एक भरोसा है वो इस कूलर के साथ में जुड़ा हुआ है। दोस्तों इसकी बात करें, इसकी प्राइस की अगर बात करें तो अठारह हज़ार एक सौ नब्बे रुपये इसका प्राइस है, लेकिन ये आपको डिस्काउंट वगैरह करके साढ़े तेरह हज़ार के आसपास मिल जाता है। दोस्तों ये प्रोडक्ट परचेस करने का आप जिन लोगों के पास में साढ़े तीन सौ से चार सौ स्क्वायर फीट एरिया है जहाँ पे आपको कवर करना है, वो लोगों के लिए कूलर जो है सुटेबल है। कूलर जब भी आप लगाएं दोस्तों, बड़ा कूलर आप लगाते हैं तो रूम का साइज बड़ा होना चाहिए। अगर आप छोटे रूम में बड़ा साइज का कूलर लगाएंगे तो आपको नॉइज लेवल ज़्यादा आएगा, इसलिए जब भी बड़े साइज का कूलर आप लगाते हैं, आपका हॉल बड़ा हो या रूम बड़ा हो, और कोशिश ये करें कि वेंटिलेशन अच्छा होना चाहिए। जब भी लगाए तो खिड़की वगैरह आपकी खुली होनी चाहिए। दोस्तों इसके अंदर कंपनी ने सारी चीजें अच्छी दी हुई है। यहाँ पे देखिए पकड़ने के लिए भी दिया हुआ है और इसके अंदर आप नीचे देखेंगे तो पांच व्हील दिए हुए हैं। अब इसका बेनिफिट आपको क्या मिलेगा दोस्तों पांच व्हील का, कि जब भी पानी भर देंगे और वजन के कारण आपका कूलर बीच में प्रॉब्लम नहीं होगा, खराब नहीं होगा और आप इसको इजी ढंग से पे आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से एयर डिलीवरी इसका है। इसका जो कंपनी बोलती है वो बोलती है चौदह मीटर, मतलब कम से कम चालीस फुट तक एयर डिलीवरी है, लेकिन चालीस फुट नहीं, अगर पैंतीस फुट भी एयर डिलीवरी है तो गजब का एयर डिलीवरी है दोस्तों। अब यहाँ पे अब हम स्विंग चालू करेंगे तो ये जो अंदर की पट्टी है देखिए, ये ये देखिए ये घूमने लगी। इससे बेनिफिट क्या मिलता है कि आपको सब तरफ हवा आती है। और ये कूलिंग का है, जब पानी हम डालेंगे तो ये वाला इसका बटन हम चालू कर देंगे। अभी बंद कर देते हैं क्योंकि अगर ये चालू रहेगा तो हम बात नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों जो लोग कम एक अच्छा कूलर ढूंढ रहे हैं, एक ब्रांडेड कूलर ढूंढ रहे हैं, मजबूत कूलर ढूंढ रहे हैं, कम से कम तीन से चार साल तक उसकी लाइफ रहे, तो ये कूलर आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों ये कूलर आप परचेस करने से पहले आप खुद भी एक बार रिव्यू कीजिए, आप इसका ऑनलाइन सर्च कीजिए और उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको ये कूलर लेना है कि नहीं लेना है। हमारा काम है आपको एक अच्छी सलाह देना ताकि एक आप अच्छा प्रोडक्ट परचेस कर सके। दोस्तों इसके अंदर कंपनी अगर चाहती तो आइस चेम्बर भी दे सकती थी, लेकिन वो आइस ट्रे नहीं दिया या आइस चेम्बर नहीं दिया, इतना कंपनी ने थोड़ा सा फॉल्ट किया। और इसमें ऑटो फील नहीं दिया हुआ है। अगर ऑटो फील भी दिए होते तो वो भी, क्योंकि सत्तर लीटर पानी भरना इतना आसान नहीं होता, बहुत जगह पे लोगों के पास सुविधा होती है ऑटो फील के लिए, तो अगर ऑटो फील भी दे दिए होते अगर दो चीज़ों को छोड़ दिया जाए तो बाकी इस कूलर में कुछ भी माइनस नहीं है, सारी चीज़ें प्लस है। इसके व्हील्स जो है कैस्टोर व्हील है, बहुत ही अच्छे क्वालिटी के हैं, एयर डिलीवरी बहुत अच्छा है, नॉइज लेवल भी एवरेज ठीक ठाक ही है। तो मटेरियल जो है प्लास्टिक, ये सारी चीज़ें अच्छी, रेट भी काफ़ी रिजनेबल है। गारंटी और वारंटी की बात करें तो वन ईयर्स कंप्लीटली वारंटी आएगी दोस्तों। कुछ भी प्रॉब्लम हुआ कंपनी का होम सिटी है, मेट्रो सिटीज में, छोटे शहरों में या छोटे ग्रामीण एरिया की बात हम नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ का हमको इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, लेकिन बड़े शहरों में आपको इसकी सर्विस बहुत ही अच्छी है। तो दोस्तों इसी तरह से नए नए वीडियो देखने के लिए अगर आप चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।